सनी देवल की फिल्म गदर टू का थेटर्स में जादू बरकरार चौथे दिन भी बॉक्स ओफिस पर चला सनी का हतोडा गदर टू ने शारुख सलमान की फिल्मों का भी तोड़ा रिक्षा सनी देवल और अमिशा पटेल स्टार और फिल्म गदर टू ने रिलीस होते ही धमाल मचा दिया है दर्शको दुआरा सनी पाजी की फिल्म को जबरदस रिस्पॉंस मिल रहा है फिल्म को लेकर लोगों का क्रेज ऐसा कि लोग थेटर्स के बाहर ट्रेक्टर लेकर तक पहुँच रहे हैं पूरे थेटर्स में हिंदुस्तान जिंदाबाद की गूज हो रही है लोग जम कर सनी देवल के डायलोग्स पर तालिया बजा रही है ऐसे में ये कहना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा कि बॉक्स ओफिस पर एक्टर सनी देवल का हतोड़ा जम कर चला है हलागे फिल्म को रिलीज हुए चार दिन बीच चुके हैं तो आई है ऐसे में जानते हैं फिल्म ने अपने चारत दिन में कितना कलेक्शन कर लिया है द्रसल सनी देवल की फिल्म गदर टू ने अपने पहले दिन बॉक्स ओफिस पर 40 करोड का कलेक्शन किया था जो कि फिल्म के लिए एक शांदार शुरुआत थी वही फिल्म ने अपने दूसरे दिन 43 करोड आठ लाख रुपई का कलेक्शन कर लिया था और तीसरे दिन गदर टू ने बॉक्स ओफिस पर 51 करोड 7 लाख रुपई का कलेक्शन किया वही फिल्म के सोंवार के आकड़े सामने आ गए है बॉलिवड हंगामर रिपोर्ट के मुदाबिक गदर टू ने अपने पहले रिलीज के चोथे दिन 35 करोड 75 लाख रुपए से लेकर 37 करोड का कलेक्शन किया है जो कि काफी शांदार है वहीं चारो दिनों को मिलाकर फिल्म ने अभी तक 172 करोड रुपए का कलेक्शन कर लिया है आपको बता दे कि गदर टू ने अपने सोमवार के कलेक्शन के बाद पठान का रिकॉर्ड तोड दिया है और अब ये पहले सोमवार को सबसे ज्यादा कलेक्शन करने की लिस्ट में बाहुबली के बाद दूसरे या तीसरे नमबर पर होने की संभाव ना है आपको ये भी बता दे कि बाहुबली टू ने अपने पहले मंड़े को 40 करोड 25 लाख रुपए का कलेक्शन किया था इतना ही नई सल्मान खान की फिल्म टाइगर्स जिन्दा है इस लिस्ट में 36 करोड 54 लाख के कलेक्शन के साथ तीसरे नमबर पर खिसक सकती है साथ इस लिस्ट में 25iben 25 लाख रुपए के कलेक्शन के साथ 8 वे या 9 वे स्थान पर हो सकती है फिलहाल तो गदर 2 की कमाई की रफ्तार देखते हुए आज 15 अगस की छुटी पर इसके जबरदस्त कलेक्शन की उमीद की जा रही है कहा जा रहा है कि 15 अगस को ये फिल्म 200 करोड का आकड़ा जरूर पार दर लेगी ऐसे में गदर 2 अब बॉक्स ओफिस पर लंबे समय तक टिकने वाली फिल्म लग रही है बहराल गदर 2 फिल्म गदर एक प्रेम कथा का सीक्वल है ये फिल्म 22 साल बाद बड़े परदे पर वापस लोटी है इस फिल्म में पिशली बार की तरह सनी देवल ने तारा सिंग का रोल अदा किया है इसके लावा मिशा पटेल ने सकीना का किरदार निभाया वहीं चरंजीत के किरदार में उतकर शर्मा नजर आये है और सिम्रत कौर ने तारा सिंग की बहू का रोल अदा किया है इसके साथ ही मनिश्या वाद्वा ने फिल्म में विलेन का रोल निभाया है वैसे आपको ये भी बता दे कि गदर के पहले पार्ट ने सिनिमा घरों में जम कर धमाल मचाया था और फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर खूब कमाई भी कीती